आप बच्चे हैं या फिर बड़े हो चुके हैं, सीखना जीवन की कभी न ख़त्म होने वाली एक प्रक्रिया है। सीखने का मनोभाव हमेशा आपकी मदद ही करता है। हम हर रोज़ कुछ सीखते हैं और अगर आप एक छात्र हैं तो आप में यह प्रक्रिया काफ़ी अधिक होगी। बच्चे सीखने के लिए स्कूल जाते हैं, लेकिन दूसरों का क्या? ऐसे में ऑनलाइन माध्यम से सीखना सभी के लिए आसान है। online learning क्या है? देखा जाए तो पढ़ने के कई अलग अलग माध्यम हैं, जैसे online, offline, distance learning, e learning आदि। एक पारंपरिक कक्षा जिसे आजकल हम ऑफलाइन क्लास के नाम से जानने लगे, वहीं दूसरी तरफ वह शिक्षा जो हम इंटरनेट के माध्यम से प्राप्त करते हैं उसे ऑनलाइन माध्यम कहते हैं। कुछ ऐसे विश्वविद्यालय हैं जो उन छात्रों के लिए ऑनलाइन क्लासेस की सुविधा देते हैं जो किन्हीं कारणों से कक्षा में उपस्थित नहीं हो पाते। इस धारणा को सराहा गया है और अब स्कूल तथा अन्य शिक्षण संस्थाओं में भी शिक्षण के इस माध्यम को स्वीकारा जा रहा है। शिक्षा का वह माध्यम जहाँ छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाया जाता है और उनके स्मार्टफोन और लैपटॉप इसका जरिया बनते हैं। आज की तारीख में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर तरह तरह के कोर्स मौजूद हैं जिसके लिए कोई भी आसानी से एडमिशन ले सकता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ हैं, आप किसी भी कोर्स में दुनिया के किसी भी हिस्से में प्रवेश ले सकते हैं। शिक्षा के इस माध्यम में शिक्षक ऑनलाइन ही जुड़ते हैं जिनसे आप न सिर्फ चर्चा कर सकते हैं बल्कि अपने प्रश्नों का उत्तर भी पा सकते हैं। online learning किस तरह मददगार है? online learning विशेष रूप से उनके लिए फ़ायदेमंद है जो आने जाने में लगने वाले समय को बचाना चाहते हैं। यहाँ पर आपको और भी कई तरह की सुविधा मिलती है, जैसे शिक्षक और छात्र दोनों ही आपस में वार्तालाप करके शिक्षण कार्य के लिए एक उचित समय निकाल सकते हैं जिससे किसी का कोई अन्य नुकसान ना होने पाए। सिर्फ इतना ही नहीं, छात्र चाहे तो अपनी ऑनलाइन क्लास को रिकॉर्ड भी कर सकता है और उसे जितनी चाहे उतनी बार देख वह समझ सकता है। कभी कभी पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से कई लोग अपनी पढ़ाई पूरी नहीं, ऐसे में उनके लिए online learning एक बेहतर विकल्प है। चाहे आप काम करते हो या फिर छात्र हो, online learning का विकल्प सभी के लिए मौजूद है। कोरोना महामारी के दौरान स्कूल कॉलेज सब कुछ बंद थे, मगर online learning के जरिए छात्रों का शिक्षण कार्य चल रहा है। ऑनलाइन क्लासेस की सबसे बेहतर विशेषता क्या है? online learning जो कि ई लर्निंग का ही एक माध्यम है, यानी पढ़ाई का वह माध्यम जो किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए किया जा रहा है। ऑनलाइन क्लास के दौरान एक छात्र कई चीज़ें सीख सकता है, जैसे यहाँ पर वो कई अलग अलग टूल्स के बारे में सीख सकते हैं, जान सकते हैं, जो वाकई में हमारे काफ़ी काम के होते हैं।
आप यहाँ पर भाषा, लिखावट, डिज़ाइन आदि सब कुछ अपनी सुविधा अनुसार बदल सकते हैं ताकि आपको सीखने में आसानी हो। इस दौरान शिक्षक और छात्र दोनों एक दूसरे से दूर रहते हुए भी काफ़ी नज़दीक होते हैं, क्योंकि ऑनलाइन क्लास के वक्त खुद ही छात्र मौजूद रहते हैं, जबकि ऑफलाइन क्लास में ऐसा नहीं हो पाता। जब भी आप चाहे शिक्षक आपकी मदद के लिए उपलब्ध रहते हैं। शिक्षा ऑनलाइन रूप में कैसे बदल रही है? कोरोना महामारी के दौरान दूरस्थ शिक्षण प्रणाली लोकप्रिय हुई है। कई शीर्ष के पोर्टल इस क्षेत्र में पहले से ही मौजूद थे, जबकि बहुत से नए भी इस दौरान उभरे हैं। कुछ काम चलाऊ है तो कई बेहतर भी है। लोग अब इसे पसंद भी कर रहे हैं और अब ये पढ़ने का नया स्टाइल बन चुका है। खासतौर पर बच्चे इसे ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। शिक्षा का जो भी तरीका आप प्रदान करते हैं, आपका बच्चा उससे जुड़ा हुआ महसूस करना चाहिए और online learning में ये सभी खूबियाँ मौजूद है। यह क्षेत्र पूरी तरह से नया है और पूरे विश्व भर में लोगों द्वारा पसंद भी किया जा रहा है। यह दिन प्रतिदिन लोकप्रियता हासिल कर रहा है और धीरे धीरे शिक्षा का सबसे लोकप्रिय साधन बनते जा रहा है। निष्कर्ष, सीखना सभी तरह का ज्ञान प्राप्त करने के बारे में है और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपके सीखने का माध्यम क्या है, मगर इंटरनेट जो कि एक समुद्र की भांति माना जाता है, या किसी किताब से काफ़ी ज़्यादा ज्ञान मिलता है। इसीलिए यह कहना गलत नहीं होगा कि ऑनलाइन माध्यम ऑफलाइन माध्यम से काफ़ी बेहतर है। धन्यवाद। जय हिंद।